बच्चो आज सेकेंड यर पॉलेटिकल साइन्स में अपन जो मौली क अधिकार का विशह शुरू किया था और इसके अंदर मौली क अधिकारों के 6 क 6 मौली क अधिकारों की एक एक करके चर्चा शुरू की थी और इसमें सबसे पहले जो तो पहला अलिक अधिकार है उच्छेट 14 से 18 तक राइट टू इक्वालिटी समानता का अधिकार इसके बारे में आपने एक विस्तरी जान करें लेगी अधिकार 14, 15, 16, 17 और 18 इसके बारे में और ये भी देखा था कि किस पुटार ये जो समानता ते अधिकार का मूल उद्धि करना उसकी इस्धापना में इसकी कितनी महति भूमिका है ये अपने विस्तार से देखा है सबी अनुच्छे दो में और किस प्रकार कानून का राज विदी का शासन कैसे स्थापित होता है इसी अनुच्छे चवुदा के वाधियम से वो भी देखा है अब जो दूसरा मौल मौलिक अदिकार का लेख है थी मौलिक अधिकार है वह है इक प्रकारसे कई जिटने मी अधिकारों की सिधान्तिकार है उनके हिसाब से यह है चान 것이 ने का था आफ लीवर्टी को सब्सक्राइबों इसको कोई चीन नहीं सकता। इसी प्रिकार जो अमरीकी स्वातंत्र संग्राम हुआ उसके बाद Bill of Rights आया। उसमें स्वातंत्रता एक बहुत एहम सिध्धान्त रहा। फिर इसके बाद 1789 में जो स्वातंत्रता का सिध्धान्त में आधुनिक राजनितिक सिध्धान्त में और लोगतंत्र की दिश्टी से बहुत एहम है। भारत की आजादी की लड़ाये मुलक है यही की स्वाधेनता यानी की कुल्मिलाकर स्वाधेनता वहाँ पर बात राश्टर के स्वाधेनता की हो रिदी लेकिन राश्टर का निर्मान जिन व्यक्तियों से होता है उन व्यक्तियों उन नागरिकों को भी उसके राज्जी के सिटिजन्स को भी ये मुस्वतनत्रका गादिकार मौलिक मिले संभिधान संग्रक्षित हो ये इस बात को सुनिश्चित किया संभिधान के अनुचे 19 से लेकर 22 अब जो 19 का संभिधान 19 अनुचे 19 है सबसे पहले वह संभिधान के द्वारा उसके वाद से जो है अब च्छे 19 का से लेकर च्छाता ये च्छे प्रकार के की स्वतनत्रताओं का उलेक है और जो सबसे पहला है वो तो खेट बहुत ही इंपोरेंट है जो कोल मिलाकर विचार अभिव्यक्ति की स्वतनत्रता जिसके अंदर जिसके क आजादी की स्वतनत्रता का अलग से वो प्राव दानी है लेकित यह अनुच्छे 19 का केता है अंतर जीत विचार अभिव्यक्ति की स्वतनत्रता केता है और जैसा कि हम सभी जानते हैं विचार अभिव्यक्ति एहम है लोगतंत्र के लिए और इसमें भारत के सभी नागडिक विचार व्यक्त्रक्ते करने भार्षन देने का अधिकार है और अनेक जो अवाद हुए हैं जाहे है रमेश्था पर बना मद्रास राज्य है सर्वुचे नियाले ने इसकी व्याख्या की और कहा कि अपराद के और इसके उतब व्याख्या की मेंका कांथी वाले केस में व्याक्या की और अनेक अन्या जो वाद है उसमें इस अनुच्छेत 19 आ के भ्रावधानों का बहुत स्वास्त रूपते व्याक्या किया गया है इसके अंदर ही यह बात भी है कि देखिए आपको बोलने के अजादी है जाहें वो अनुच्छेत आ हो या अनुच्छेत इसके अंतरकत आने वाले अन्या स्वातंतरता के अदिकार हो इन सब पर उचित समुचित उपयोक्त और जैसा भी राज्य की सुरच्छा और राज्य के अन्या गानुन विवस्था की दिष्टी से उचित समझाता है सरकार इसके उपर प्रतिबंद लगा सकती है और जरोच नयाले ने भी खहा कि या उचित युक्ति युक्त प्रतिबंकर युक्ति प्रस्क्रिक्शन्स वेना वो तो लगाया जासे जातो यह एसमित नहीं है स् स्वतंदिता की बात जो है वहीं तक घा डुषरी की स्वतंदित नहीं मानिया से अगर नियम है बच़ो की हम हमारी उच्पी कि हम समय अ कि लेकिन उसके यह है के पर अपने ट्रेफिक यादायात के नियामों की पालना करते हुए हम भाहिए तरफ चले तो यह जो है इस तरह के युक्त-युक्त-प्रतिवंद्वम्निकारर्ण सामानिय हिद में जनहिद में एक कानुन विवस्तागेजिस्टी से इसके उपर प्रतिवंद्वम्निक लगा है और इसी के अंतरगर जो 2004 में कहते हैं इसी इसी अनुच्छे 2019 का और भी ज्यादा विस्तार हुआ जब 2004 में सुचना कादिकार विध्यक पारित हुआ और विश्व में पच्वनवां देश धा जहां जनता ने सुचना का और प्राप्त किया तो इस प्रेकार इस विचार विविद्य के अंदर बहुत सारे सुचनाएं भी आप सरकार से सरकार की कारवाही के बारे में ले सकते हैं और तक नुसार निविचाफ देखते कर सकते हैं तो यह अधिकार काफी एहम है अब जो दूसरा अधिकार है वह है सांत्यकुन सम्मेलन की सब्सक्राइब कर सकते हैं शामिल अयुजीत करसे और इसलिए हम देखते हैं कि सभाइय होते हैं सम्मेलन होते हैं वीज उपर वी युद्डी के प्रतिद्र हाला कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हर्ताल करना जो मौली कदिकार है और क्योंकि सम्विलन भी हर्ताल भी सम्विलन की बाती है तो वह भी मौली कदिकार है लेकिन दोहजार तीन में एक अन्यायले का जो मत्रास के जो तमिलाडू में एक हर्ताल हुई थी उसके समन्द में सरुष नायरे यादिस किया कि कुल मिलाकर हर्ताल करना जो हो मौली कदिकारों में शामिल नहीं है इसी तरह की गई व्याठ्या आगे भी होती रही है कीसरा जो अनुच्छे दा उन्यिस एंतरगी अधिकार है वो है समुदाय और संगठन संग का निर्मान करना यानि कि अपने शांतिपुन उद्यशव की प्राप्ति के लिए नागरिग आपने इसी विप्रकार के समुदाय संगठन संग का निर्मान कर सकते हैं भारत के संपुर्ण स्रीमा चेत्र में निर्बाद अबाद रूप से भ्रहमन करने की स्वतंद्रता यानि कि यह मौली करिकार है हाला कि इसके तहर इसको भी अनेक प्रकार की समीधान प्रावदानों के तहर्ट युक्तिक्त रूप से प्रतिबन किया जाता रहा है जैसे पहले जम्मू कश्मीर था धारत इंगस्वत्र के हटाने से पहले धारत इंगस्वत्रत हटके आपको करिये पावंदिनी रही कई उत्तरपुर्व के राज्यों में कई अरुनाचल में जो अधिशूजित छेत्र है वहां पर अभी भी प्रतिबन्द सुरक्षा धिनस्ट्री से लगाए जाता है लेकिं निर्बाद रुप से पूरे भारत वर्ष की सीमा चेत्र बहुन करने का अधिकार, बॉलीक अधिकार है, फिर इसके बात जो पाच्वा पाइस है भारत के सीमा चेत्र में कहीं भी निवास करने की सोथ dazzrites था, कहीं भी इच्छा बंद उत्तरपूर वारी मातल वेर राजों में हैं, लेकिन वहां भी युक्ति-युक्त है, नियमोंक के अनुसार है, निय था, भारत के सीमा छित्र में कहीं भी सभी नागरिए को सही रूक्षे निवास करने की का मौलिक अधिकार है, और जो छटा अधिकार है, वो ही और वो और व्यावशाय करने की स्वतंद्रता है हाला कि इसके उपर भी फिर पुनेहें कहता हूं कि युक्ट्य उक्तिव्युक्त्य प्रतिबंद क्या है। इसकी व्याक्या भी कई बार हुई है जिसे अनुच्छे दो उन्नीस दो में वो आधार हैं इसके आधार पर कई प्रकार के यूट्यूब के प्रतिबंदर लगाए जाते हैं राजी की द्वारा इनातिकार में व्योबन जैसे राजी की सुरक्षा, विदेसी राजों से मैत्र लोग व्यवस्ता यानि पुब्लिक और्डर, कार्णु व्यवस्ता, सिष्टाचार या सदाचार, न्यायले की अभमानना, मानहानी, अपराद के लिए उठ्टे जित करना, भारस की संप्रभता और तर्णता की सुरक्षित रखना, यह सब कुछ ऐसे कारक हैं जिसके कारण न्यायल पर तर्टि बंद लगाया जा जClassा, इतनी बार इनकी व्याख्या हुई है, कि ए बहुत ही ज़्याधा असपश्ट है, और इसका उपयोगी सरवादिक होता है, क्योंकि जब विपक्ष हो जिस देश में, जिस देश में लोगतंत्र हो विपक्ष हो, विपक्ष हो, तो वहाँ पर यह सारे अधिकार 19 और 12 महत्य हो जाता है और फिर नागरिकों को एक राष्टी एकता खंड़ता की दिश्टी से पूरे देश में अनेक प्रकार के भ्रह्मन करने निवास करने आजिवी का कमाने इत्यादी की स्वत्रता दिली है तो यह राष्टी एकता की अनुचेद के यह है इसी व्यकति को उस समय तक अपरादी नहीं ढहिए दिया जा सकता है और किई अफ्राद के लिए अभ्यूप्त को अभ्यूक्त को س्वयम अपने गव्रुद्ध गवाहि देने के लिए बादिया नहीं किया जा सकता है यह कुल लाकर अपराद के लिए दोश सिद्धी के विशे में संग्रक्षन प्रदान किये गए है यह यह इंपोर्टेट इसलिए है क्योंकि कुल मिला कर जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर न्याय की कारंटी हो और न्याय में किसी भेदभाव की इंजाइश नहीं रहे इसलिए यह प्राधान है यानि कि कानून रेट्रोस्पेक्टिव लागो नहीं हो सकते है यानि आज एक कानून बना और साल और पहले वो कानून में अपराद नहीं था उस समय किसी विक्ति ने अगर उसक्रित्तिक हो किया हो उसको अपरादी नहीं माना जाएगा आज की तारीक के पिछे की तारीक से लगो नहीं होगा और आहे वोक्ती में कि इनसी विक्तिने के लिर्यं नहीं होगा और किसी अभ्यूंत को एक ही अपराद के लिए एक बार से गैदित नहीं आपीस के अंदर अब तक का सबसे वियापक अनुच्छे अधिकार मॉलिक अधिकार बने गया है को उसकी तर्चाइब